हाई, वेलकम टे कम्मिनिकेशन फोर हैपिनेस, देशी साने मीजला भी फोर यू यदि हमें आइल्स करनी हैं, तो सबसे मॉस्ट इंपोर्टेंट हमारी होते हैं वकैबिलरी अब हम वकैबिलरी कहा से रह सकते हैं, आप उसके लिए नियूस्पेपर पढ़ सकते हो, आप उसके लिए नोवल पढ़ सकते हो लेकिन मैं अगर सबस्मेक हूँ, सबसे जो most effective way of learning vocabulary आप अपने दोस्तों को categorize कर लो इसके मतलव क्या है, अगर हमारे पास दोस्त हैं, कई सारे दोस्ताम माल लो तो उनमें से कई दोस्त कुछ मतलब positive होते हैं, और कुछ दोस्त रह सकते हैं अब कुछ वकैब ढूंड़ लो negative की, उनके लिए आप उनके sinonimut अनको को दे दो उनके लिए रख दो अब जो positive दोस्त है उनके लिए positive vocab उनके क्या सारे सारे आपके synoniums तो उनको दे दो जो neutral है कुछ neutral vocab जो बिल्कुल ना positive ना आपकी negative उड़ती वह बने जो neutral है दोस्त हो उनको दे दो तो vocab को याद करने का सब से जो effective तरीका है वो है उनको visualize करना अगर आप यह तरीका सीख गए तो वह कैब आपके हाथ पर अगर आपको और भी इंफोर्मिशन चाहिए तो विजिट कम्मुनिकेशन फूर हैपिनेस धन्यावाद